हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा सक्सेना फिर से आपके सामने हाजिर हुई हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स तक के वीडियोस हम लोग अपलोड कर चुके हैं 3.2 में। आज हम देखते देख लेते हैं कि 3.2 का क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या कह रहा है। Draw the graphs of the equation x minus y plus one is equals to zero and three x plus two y minus twelve is equals to zero. Determine coordinates of the vertices of the triangle formed by these lines and x-axis, shade the triangular region. सबसे पहला काम क्या करिए, सबसे पहले इन दोनों लाइंस को एक साथ लिख लीजिए। तो x minus y plus one, दूसरी लाइन क्या है मेरी, three x plus two y minus twelve is equals to zero. पहला काम क्या करिए, ये जो लाइन है ना, यहाँ से कह लीजिए x plus one is equals to minus y को उधर ले जाइए y। यहाँ से आप क्या करिए, यहाँ से आप कह लीजिए three x is equals to इन सबको इधर ले जाइए तो ट्वेल्व माइनस के टू वाई। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेल्व माइनस के two y divided by three. यहाँ से वैल्यू आ गई। अब पहला काम क्या करिए, इसकी टेबल बना लीजिए। इसकी टेबल बड़ी आसानी से बन जाएगी। x की वैल्यू रखते जाइए, y की वैल्यू आती जाएगी। तो मैंने क्या किया, मैंने x की वैल्यू रख ली ज़ीरो। जैसे ही मैंने x की वैल्यू ज़ीरो रखी, y की वैल्यू आ गई मेरी वन। अगली बार मैंने x की वैल्यू रखी वन, y की वैल्यू आ गई मेरी टू। x की वैल्यू रखी टू, y की वैल्यू आ गई मेरी टू प्लस वन यानी थ्री। x की वैल्यू रखी थ्री, y की वैल्यू आ गई मेरी फोर। काम मेरा तीन से ही चल जाएगा, ज़रूरत पड़ी तो मैं ग्राफ में तीन ही पॉइंट को यूज़ करूँगी। अब अब इसकी टेबल बना लेते हैं। अब इसमें क्या होगा, y की वैल्यू रखते जाइए, x की वैल्यू आती जाएगी। लेकिन यहाँ थोड़ा सा आपको दिमाग लगा के y की वैल्यू रखनी पड़ेगी ताकि आपका ना कंप्लीट नंबर मिल जाए आपको। तो मैंने क्या किया, y की वैल्यू ज़ीरो रख ली। तो ये क्या हो गया मेरा, यहाँ मैं आपको करके बता देती हूँ, twelve minus two into zero divided by three, या कहूँ twelve divided by three, answer आ गया मेरा फोर। y की वैल्यू क्या रखी मैंने, y की वैल्यू रखी ज़ीरो, x की वैल्यू आ गई मेरे पास में फोर। अगली बार मैंने क्या किया, मैंने y की वैल्यू रखी। अब देखिए यदि मैं वन रखती हूँ तो ट्वेल्व माइनस टू यानी टेन डिवाइडेड बाई थ्री, मेरे पास आंसर आएगा डेसिमल में। हाँ, इसीलिए मैंने क्या किया, y की वैल्यू रखी थ्री, y की वैल्यू रखी थ्री, तो ये क्या हो गया, ये हो गया ट्वेल्व माइनस के two into three divided by three, या कहूँ twelve minus six divided by three. Twelve में से सिक्स सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका आंसर आएगा सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री, यानी थ्री टू ज़ा सिक्स। तो x की वैल्यू रखी हमने क्या, x की वैल्यू रखी हमने थ्री और सॉरी y की वैल्यू मैंने रखी थ्री और मेरी x की वैल्यू आ गई टू। ठीक है, अगली बार मैंने क्या किया, अगली बार मैंने इस y की जगह सिक्स रख के देखा, तो y की जगह सिक्स, तो यहाँ y की जगह सिक्स रख दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x is equals to twelve minus के two into six divided by three, यानी twelve minus twelve divided by three, या कहूँ मैं ज़ीरो अपॉन थ्री, तो मेरा आंसर आ जाएगा ज़ीरो। अब सबसे बड़ी बात देखिए, ये वाला पॉइंट दोनों में क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है। इट मीन्स ये दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे ही। यदि हमें केवल सॉल्यूशन फाइंड करना होता ना, तो हम कह देते टू अपॉन थ्री इसका क्या है, सॉल्यूशन है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें ग्राफ भी ड्रॉ करना है। ऐसा करती हूँ, इसी पेज पर छोटा छोटा आपको ग्राफ ड्रॉ करके बता देती हूँ। ठीक है, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven, one two three four five six seven eight. एक काम और करिए, एक यहाँ हम किसकी वैल्यू रख रहे थे, x की वैल्यू रख रहे थे, x की वैल्यू यहाँ माइनस वन रख के और देख लीजिए। माइनस वन रखते ही ये क्या हो जाएगा, माइनस वन प्लस वन, यानी y की वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो। बात में अभी आपको समझ में आएगा ये काम मैंने किया क्यों। अब ज़रा इसको बनाइए, इस वाली को, x की वैल्यू ज़ीरो, देखिए ये x होता है, ये माइनस का x, ये y होता है, ये माइनस का y। ठीक है, वन टू थ्री फोर ये सब प्लस के हैं, वन टू थ्री फोर ये y में सब प्लस के हैं, और ये सब माइनस के हैं, minus one minus two minus three minus four minus five. ठीक है, यहाँ फाइव सिक्स सेवन एट और ये minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus के एट। अब x की वैल्यू ज़ीरो रखी तो y मुझे क्या मिला, वन मिला। देखिए यानी x पे तो मैं चली ही नहीं, मैं किस पे चली, y पे, तो y is equals to one, यानी मुझे एक पॉइंट ये मिल गया। अब अगला क्या है, x is equals to one और y is equals to two, तो x पे मैं वन चली, y पे मुझे कितना चलना पड़ेगा, वन और टू, यानी एक पॉइंट मुझे मिल गया ये। अब x पे चली मैं टू, तो वन और टू, और y पे मुझे कितना चलना पड़ेगा, थ्री, तो वन टू थ्री, तो एक पॉइंट मुझे मिल गया y के सामने वाला, यानी ये। अब x पे चली मैं three, one two three, y पे मुझे कितना चलना पड़ेगा, फोर, यानी इसकी सीध में और फोर की सीध में, तो एक पॉइंट मुझे मिल गया ये। और x पे मैं माइनस वन चली और y पे मुझे चलना ही नहीं है, यानी ना ऊपर चलना ना नीचे चलना, तो इस तरीके से मुझे एक स्ट्रेट लाइन मिल गई। ठीक है फ्रेंड्स, अब इस वाली टेबल के बारे में बात कर लेते हैं। x पे फोर चलिए, one two three four, y पे मुझे कहीं चलना ही नहीं है, तो एक पॉइंट मुझे मिल ये मिल गया। अब x पे तो मैं टू चली, वन और टू, y पे मुझे कितना चलना पड़ा, थ्री, वन टू थ्री, तो एक पॉइंट मुझे यहाँ से भी यही वाला मिला, मैंने कहा था ना दोनों सेम है। अच्छा, अब x पे तो मैं चली नहीं ना, यहाँ चलना है ना यहाँ चलना, y पे मुझे चलना है six, one two three four five six. तो कहने का सेंस है फ्रेंड्स, मुझे ये स्ट्रेट लाइन मिल गई कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब जब ये स्ट्रेट लाइन मिली तो मैंने देखा ये, ये और एक्स एक्सिस, क्वेश्चन में था ना एक्स एक्सिस, और ये दोनों लाइन मिलके क्या बना रही है, ट्रायंगल बना रही हैं, और इनके वर्टिसेस बता दीजिए और इसे शेड कर दीजिए। तो चलिए ट्रायंगल तो मुझे मिल गया तो मैंने इसे शेड कर दिया। अब इसके वर्टिसेस और बताने हैं, तो इसके वर्टिसेस क्या हैं, फोर कॉमा ज़ीरो, इसके वर्टिसेस क्या हैं, टू कॉमा थ्री, भाई कॉमन था ना दोनों में, और इसके वर्टिसेस क्या हैं, माइनस के वन एक्स पे और वाई पे तो हमको चले ही नहीं। यही रीज़न था कि मैंने कहा कि माइनस में भी कुछ ले लीजिए, नहीं तो हमारी इस तरीके से लाइन आती फिर हमें तब बाद में माइनस रखना पड़ जाता। तो ये था हमारा क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। फ्रेंड्स, यदि एक्सप्लेनेशन समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी बनाई हुई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सकें। Okay, bye bye friends.